नमस्कार, HDV News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। पश्चिम बंगाल की अगर बात की जाए तो जिस हिसाब से वहां से हिंसा की खबरें आई इस पंचायत चुनाव को लेकर के और रिजल्ट में भी गड़बड़ी बताई जा रही है। इसी बीच आपको बता दें, कलकत्ता हाई कोर्ट का बड़ा झटका यहां पर mamatabanerjee सरकार को। हाईकोर्ट ने कहा कि पंचायत चुनाव के नतीजे अंतिम आदेश पर निर्भर करेंगे। किसके अंतिम आदेश पर? हाईकोर्ट के अंतिम आदेश पर। तो यहां पर एक बड़ा झटका तृणमूल Congress को लगता हुआ। दूसरी तरफ BJP बंगाल ने कार्यकर्ताओं को जो है यहां पर जीत का श्रेय दिया है, क्योंकि दूसरे नंबर पर BJP वहां रही है। दरअसल अगर बात की जाए तो पंचायत चुनाव जो हुए पश्चिम बंगाल में वो 8 जुलाई को हुए और 11 जुलाई को इसके नतीजे आ गए। mamatabanerjee की पार्टी टीएमसी जो है वो इसमें इन चुनावों में जीत दर्ज करके पहले नंबर की पार्टी बनी, लेकिन चुनाव के दौरान हुई हिंसा में कई लोगों ने अपनी जान भी गंवाई और ये जो रिजल्ट आए हैं इसको लेकर भी काफी ज्यादा संशय है। यहां पर अगर बात करें तो अब कोलकाता हाईकोर्ट ने बुधवार को कहा है कि पश्चिम बंगाल पंचायत चुनाव और इसके रिजल्ट की घोषणा मतदान के दिन चुनावी धांधली होने के आरोपों से जुड़े हुए जो है विषयों की सुनवाई के सिलसिले में उसके यानी कि अदालत के अंतिम आदेश पर निर्भर करेगी। तो यहां पर बड़ा झटका, अदालत, अदालत जो बोलेगी वही जो है यहां पर अंतिम आदेश जो होगा उसी पर चीजें तय होंगी। वहीं चु-, अ, राज्य चुनाव आयोग, राज्य सरकार और केंद्र सरकार को जो है चुनावी धांधली के आरोप लगाने वाली 3 याचिकाओं पर जो है हलफनामा दाखिल करने का निर्देश भी दिया गया है। दरअसल हाईकोर्ट ने कहा कि चुनावी प्रक्रिया और इसके परिणामों की घोषणा इस रिट याचिका में पारित हो सकने वाले आदेशों पर निर्भर करेगी। अदालत ने निर्देश दिया कि आयोग को उन सभी उम्मीदवारों को इस पहलू की सूचना देनी चाहिए जिन्हें विजेता घोषित किया गया है, यानी कि जिनको यहां पर विनर घोषित किया गया है। राज्य में 8 जुलाई को हुए पंचायत चुनावों में बड़े पैमाने पर हिंसा और चुनावी धांधली होने के आरोप लगाते हुए याचिकाओं में आयोग को करीब 50,000 मतदान केंद्रों पर पुनर्मतदान करने का निर्देश जो है देने का अनुरोध किया गया है। चुनाव में धांधली का जो आरोप है इसके बारे में भी आपको बता दें कि पुनर्मतदान जो है वो 696 केंद्रों पर कराया गया और 11 जुलाई को मतगणना शुरू की गई। एक याचिकाकर्ता ने एक वीडियो दिखाया था जिसमें मतदान के दिन कथित चुनावी धांधली को प्रदर्शित किया गया था और ऐसे तमाम जो है सोशल मीडिया पर इसको लेकर के शिकायतें भी सामने। वहीं अदालत ने याचिकाकर्ता को इस वीडियो के प्रति आयोग, राज्य सरकार और केंद्र के वकीलों को बुधवार तक उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। अदालत ने यह भी निर्देश दिया कि विषय को सुनवाई के लिए अब 19 जुलाई को, यानी कि अब से कुछ दिन बाद 19 जुलाई को उसके समक्ष जो है रखा जाएगा। और चुनाव आयोग से जो है हाईकोर्ट नाराज है, बिल्कुल लाजमी है। दरअसल अगर बात करें तो राज्य निर्वाचन आयोग के प्रति जो है अप्रसन्नता प्रकट करते हुए हाईकोर्ट की पीठ ने कहा कि प्रथम दृष्टया ऐसा लगता है कि चुनाव आयोग का जवाब पर्याप्त नहीं है।
जवाब उनका यानी कि यहाँ पर संतुष्टिकरण वाला नहीं है और बुधवार को भी इसका कोई अधिकारी जो है वो अपने वकीलों को आवश्यक निर्देश देने के लिए अदालत में उपस्थित ही नहीं था। कितनी बड़ी लापरवाही है। वहीं अदालत ने कहा कि यह स्पष्ट नहीं है कि आयोग क्यों पहले से सक्रिय नहीं है, खासतौर पर तब जब अदालत पूरी प्रक्रिया को लेकर के जो है यहाँ पर बात कर रहा है और प्रथम फैसला जो है इसका तेरह जून को सुनाया गया था। वहीं नतीजों के बाद भी जो है हिंसा नहीं थमी। दरअसल अदालत ने त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष तरीके से कराने के लिए सिलसिलेवार दिशा निर्देश जारी किए थे। अदालत ने कहा कि ये आश्चर्य की बात है कि चुनाव नतीजों की घोषणा के बाद भी राज्य में हिंसा की रोकथाम नहीं हो रही है। और अदालत ने यह भी कहा कि अगर राज्य सरकार अपने नागरिकों की सुरक्षा करने की स्थिति में नहीं है तो ये एक बहुत गंभीर विषय है। तो देखिए यहाँ पर दे दिया गया है साइन कि अगर आप नागरिकों की सुरक्षा नहीं कर सकते तो गंभीर विषय। वही हाईकोर्ट बोला कि एक दूसरे पर आरोप मढ़ रहे हैं, फिर हमारे आदेश देने का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर यह सवाल उठाया। दरअसल कलकत्ता हाईकोर्ट ने 11 जुलाई को सुनवाई के दौरान राज्य चुनाव आयोग को फटकार लगाई थी। कोर्ट ने आयोग से यह सवाल किया था कि हाईकोर्ट रजिस्ट्री को हिंसा का आरोप लगाने वाले चवालीस से ज्यादा ईमेल मिले हैं, अगर आप इन हालात पर कंट्रोल नहीं कर सके, क्यों नहीं कर सके, सवाल उठा। वहीं chief justice T S Sivagnanam ने आरोप प्रत्यारोप करने वालों से कहा कि पहला जो है आरोप एक दूसरे को आप दोष दे रहे हैं, दूसरा है कि किसी और को दोष दे रहे हैं, फिर हमने जो इतने सारे आदेश जारी किए थे इन सब का क्या मतलब है। पंचायत चुनाव को लेकर हाईकोर्ट में दरअसल जो है तीन याचिकाएं दायर हुई। चुनाव में हुई धांधली को लेकर के और जो हिंसा हुई उसको लेकर के हाईकोर्ट में तीन जनहित याचिकाएं, जिनको पीआईएल कहा जाता है, पीआईएल जो है वो दायर की गई है। पहली याचिकाकर्ता पश्चिम बंगाल विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष और BJP के वरिष्ठ नेता suvendu adhikari हैं। दूसरे याचिकाकर्ता भी भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं और कलकत्ता हाईकोर्ट की वकील प्रियंका टिबरेवाल हैं, जबकि तीसरा याचिकाकर्ता एक आम नागरिक फरहाद मलिक है। राज्य सरकार की बात की जाए तो राज्य सरकार ने मंगलवार को कोर्ट में चुनावी हिंसा पर स्टेटस रिपोर्ट पेश की, जिसमें दावा किया गया कि नामांकन वापसी के दौरान कोई अवैधता नहीं हुई है। ये कौन कह रहा है? राज्य सरकार। साथ ही ये भी कहा गया कि नामांकन वापसी की प्रक्रिया की वीडियोग्राफी की गई थी। दरअसल 10 जुलाई को कोर्ट ने राज्य सरकार और सुरक्षा बलों से हिंसा पर स्टेटस रिपोर्ट मांगी थी, जो भी राज्य में हिंसा चल रही है उसको लेकर के। इसी बीच आपको बता दें, Congress के वरिष्ठ नेता अधीर रंजन चौधरी ने भी याचिका में कहा था कि मुर्शिदाबाद हिंसा से तबाह हो गया है। हाईकोर्ट ने ये निर्देश Congress नेता अधीर रंजन चौधरी की याचिका पर सुनवाई के दौरान दिए थे।
जिसमें उन्होंने ये कहा था कि मुर्शिदाबाद हिंसा से जो है तबाह हो गया है और अगर बात की जाए तो समाज के सबसे गरीब तबके पर इसका सबसे ज़्यादा बुरा असर पड़ा है। जो लोग गंभीर रूप से घायल हुए या फिर जिन्होंने अपनी जान गंवाई, वो अपने प्रियजन का अंतिम संस्कार तक नहीं करवा सकते, ये भी कहा गया था उसमें। इसके बाद हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को घायलों को उपचार और स्वास्थ्य सुविधाएं देने और साथ ही साथ मृतकों के अंतिम संस्कार की व्यवस्था करने का भी निर्देश जो है वो यहाँ पर कोर्ट की तरफ से दिया गया था। बहरहाल यहाँ पर अब एक ये बड़ा झटका जो है वो टीएमसी को लगता हुआ। इसी बीच आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी बंगाल की तरफ से 12 जुलाई रात को 10 बजे एक ट्वीट किया गया और उसमें कहा गया कि भाजपा ने त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव 2023 में 11,000 से ज़्यादा सीटें जीती और अभी भी गिनती जारी है। कल रात को 10 बजे ट्वीट किया गया था। आगे ये श्रेय उन्होंने कार्यकर्ताओं को दिया और कहा कि सभी मेहनती बहादुर कार्यकर्ताओं को श्रेय। बेलगाम आतंक मृत्यु मार्च के बावजूद हमारे कार्यकर्ताओं ने ममता कमीशन के खिलाफ जो लड़ाई लड़ी उसके लिए सभी को धन्यवाद। तो यहाँ पर धन्यवाद भी जो है व्यक्त किया गया कार्यकर्ताओं का। अब यहाँ पर यह देखना होगा कि जो कहा गया है हाईकोर्ट की तरफ से कि अंतिम आदेश पर सब चीज़ें निर्भर रहेंगी, क्योंकि जो रिजल्ट आए भी हैं उसमें भी यहाँ पर अगर आप देखें सोशल मीडिया पर जिस तरह की शिकायतें मिली हैं, कहीं पर जो है यहाँ पर पहले से जो वो सील होती है बैलेट बॉक्स की, वो यहाँ पर खुली हुई मिली और यहाँ पर कहीं साइन नहीं है और तमाम इस तरह की रेगुलेटरीज जो हैं वो सामने आई हैं रिजल्ट वाले दिन। तो अब देखना होगा कि इसमें रिजल्ट में कितनी धांधली हुई है। कहीं पर यह भी आरोप लगे कि यहाँ पर स्ट्रांग रूम से बैलेट बॉक्सों को बदला गया है। बहरहाल अब इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो भी प्रतिक्रिया आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और उससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए HDV News के साथ। धन्यवाद।